जय हिंद। आज हम लोग SSC MTS 2022 का सेट नंबर 17 को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। टोटल जो एग्जाम हुआ था आपका 48 शिफ्ट में ये एग्जाम है और हम लोग 70 नंबर को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले बता दें कि टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट पीडीएफ है, प्रीवियस ईयर पेपर है और आपका इंपॉर्टेंट बुक्स के पीडीएफ यहाँ पे मिल जाएंगे एसएससी के रिगार्डिंग में। साथ में अगर आपको लिंक ओपन नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, उस लिंक को आपको सर्च करना है, आपको टेलीग्राम में आपको चैनल मिल जाएगा। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस टीम ने आईएसएल यानी इंडियन सुपर लीग का पहला संस्करण जीता है? तो यह आपका कोलकाता ने जीता है, एटलेटिको डी कोलकाता ने जीता है। तो कोलकाता ने आपका पहला सीजन जीता है, पहला संस्करण जीता आपका आईएसएल का हो जाएगा, जिसको आईएसएल मतलब इंडियन सुपर लीग इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो निम्नलिखित में से किस टीम ने आईएसएल इंडियन सुपर लीग का पहला संस्करण जीता है? तो एटलेटिको डी कोलकाता इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, मुक्तेश्वर मंदिर ओडिशा में स्थित शिवजी को समर्पित 10वीं शताब्दी का हिंदू मंदिर है। तो मुक्तेश्वर मंदिर जो आपका उड़ीसा में है, जो किसको समर्पित है? तो शिव जी को समर्पित है और यह 10वीं शताब्दी का हिंदू मंदिर है। तो मुक्तेश्वर मंदिर उड़ीसा में है और ये शिव जी को समर्पित है मंदिर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड का रहा है, पाक जल डमरू मध्य भारत को श्रीलंका से अलग करता है। तो पाक जल डमरू मध्य जो किसको अलग करता है? तो भारत को श्रीलंका से अलग करता है पाक जल डमरू मध्य, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो तन्वी शाह इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला है आपकी तन्वी शाह, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तन्वी शाह इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ग्रैमी पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला है तन्वी शाह। निम्नलिखित में से कौन खिलाफत आंदोलन के नेता या नेत्री थी? तो यह थे आपके मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हो जाएंगे। तो निम्नलिखित में से कौन खिलाफत आंदोलन के नेता थे? तो ये थे आपके मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, इसका करेक्ट आंसर हो जाएंगे। तो निम्नलिखित में से कौन खिलाफत आंदोलन के नेता थे? तो ये थे आपके मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Which of the following is known as artificial silk? Artificial को सिल्क को और किस नाम से जानते हैं? तो रेयोन के नाम से जानते हैं। आर्टिफिशियल सिल्क को हम रेयोन के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है, गौतमी पुत्र सतकर्णी किस राजवंश के शासक थे? तो ये थे सातवाहन वंश के शासक थे। तो गौतमी पुत्र सतकर्णी जो आपका सबसे प्रतापी राजा थे कहाँ के? तो सातवाहन वंश के थे, ठीक है। तो गौतमी पुत्र सतकर्णी जो है किस राजवंश के शासक थे? तो सातवाहन वंश के शासक थे। और गौतमी पुत्र जो सतकर्णी है आपके सातवाहन वंश के सबसे प्रतापी राजा हैं। सातवाहन वंश का जो जो फाउंडर थे कौन है? तो फाउंडर है आपके सिमुक हो जाएंगे। सिमुक जो है फाउंडर थे सातवाहन वंश का। और सातवाहन वंश की राजधानी आप मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा।
नेक्स्ट है, शेर खान ने कन्नौज में हुमायूं को किस वर्ष हराया था? तो आपका 1540 में हराया था। शेर खान ने कन्नौज में हुमायूं को किस वर्ष हराया था? तो 1540 में हराया था। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेखित है कि राष्ट्र भारत के पूरे क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता को सुरक्षित करने का प्रयास करेगा? तो समान नागरिक संहिता जो आपका आर्टिकल 24 में आता है। सिंपल सा पूछ रहा है कि समान नागरिक नागरिक संहिता जो है किस आर्टिकल के अंडर में आता है? तो आर्टिकल चौवालीस में आपका समान नागरिक संहिता आता है। चालीस में आपका ग्राम पंचायत के गठन से हो जाए हो जाएगा और बयालीस में आपका मजदूरों से संबंधित हो जाएगा आपका आर्टिकल 42 से 42। नेक्स्ट है, तापी नदी का 42 में आपका हो जाएगा, आपका यहाँ पे मैटरनिटी रिलीफ हो जाएगा। मा, मातृत्व जो मातृ जो होता है ना मैटरनिटी रिलीफ आपका आपका आर्टिकल 42 में आ जाता है। और जो मजदूरों से संबंधित आता है आपका 43 में आता है। और 46 में कब कब तक आएगा? 46 में क्या आता है आपका? आप मेरे को कमेंट सेक्शन में भेजिएगा आर्टिकल 46 में क्या आता है। नेक्स्ट है, तापी नदी का उद्गम जो है किस राज्य में है? तो तापी नदी का जो उद्गम है आपका मध्य प्रदेश में, इस मध्य प्रदेश के बैतूल राज्य में है। तो तापी नदी का उद्गम जो है किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश के बैतूल में आपका तापी नदी का उद्गम स्थल है। महाराष्ट्र में किसका है? महाराष्ट्र में आपका गोदावरी नदी का है। नेक्स्ट है, कौन सी भारतनाट्यम नर्तकी उन्नीस सौ इक्यानवे में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित होने वाली दूसरी सबसे कम उम्र की नर्तकी बनी है? तो ये अलारमेल वल्ली इसका करेक्ट आंसर हो जाएंगे। तो कौन सा भारतनाट्यम नर्तकी उन्नीस सौ इक्यानवे में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित होने वाली दूसरी सबसे कम उम्र की नर्तकी बनी है? तो अलार अलारमेल वल्ली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा कि अलारमेल वल्ली जो है आपका, इनका संबंध भारतनाट्यम से है और इनको उन्नीस सौ इक्यानवे में पद्मश्री से पुरस्कार से सम्मानित होने वाली दूसरी सबसे कम उम्र की महिला बनी थी, नर्तकी बनी थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस नृत्य को गोटीपुआ नृत्य के नाम से जाना जाता है? तो गोटीपुआ नृत्य को बंध बंध नृत्य के रूप में जाना जाता है। तो निम्नलिखित में से किस नृत्य को गोटीपुआ नृत्य के नाम से जाना जाता है? तो बंध नृत्य इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। याद रखिए गोटीपुआ नृत्य जो है किस स्टेट का है? तो आपका उड़ीसा राज्य का है। गोटीपुआ कहाँ मनाते हैं? तो उड़ीसा राज्य में मनाते हैं। नेक्स्ट है, केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने 2022-23 के लिए केंद्रीय बजट पेश करते हुए पर्वतमाला नामक एक कार्यक्रम की घोषणा की थी। इस कार्यक्रम की घोषणा पहाड़ी क्षेत्र में रोपवे डेवलपमेंट से संबंधित है। तो पहाड़ी क्षेत्र में रोपवे रोपवे डेवलपमेंट से संबंधित है आपका पर्वतमाला योजना। फिर से देखिए, केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने 2022-23 के लिए केंद्रीय बजट पेश करते हुए पर्वतमाला नामक एक कार्यक्रम की घोषणा की है। इस कार्यक्रम की घोषणा पहाड़ी क्षेत्र में रोपवे में को विकसित करने के लिए की गई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन 14, भारत सरकार ने उन्नीस सौ बावन में व्याप-, व्यापक परिवार नियोजन कार्यक्रम स्टार्ट किया था। तो कब स्टार्ट किया है आपका? उन्नीस सौ बावन में आपका व्यापक परिवार नियोजन स्टार्ट किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह हो गया आपका, किसकी कप्तानी में भारत ने 2021 तक सफ़ेद गेंद वाले क्रिकेट में तीन प्रमुख आईसीसी ट्रॉफियाँ जीती हैं? तो ये आपका महेंद्र सिंह धोनी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसकी कप्तानी में भारत ने 2021 तक सफ़ेद गेंद वाले क्रिकेट में तीन प्रमुख आईसीसी ट्रॉफियाँ जीती है? तो महेंद्र सिंह धोनी के नेतृत्व में किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अप्रैल 2022 तक लोकसभा में कितने आम चुनाव हुए हैं? तो आपका सत्रह लोकसभा आम चुनाव हुए हैं। तो अप्रैल 2022 तक लोकसभा के कितने आम चुनाव हुए हैं? तो सत्रह आम चुनाव हुए हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवनटीन, नोंगक्रेम नृत्य उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो मेघालय राज्य में मनाया जाता है। नोंगक्रेम नृत्य उत्सव जो है भारत के मेघालय राज्य में मनाया जाता है। फिर से देखिए, नोंगक्रेम नृत्य उत्सव जो है आपका भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो मेघालय राज्य में मनाया जाता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बिहार का आपका छठ पूजा फेमस है, केरल का ओणम फेमस है। नेक्स्ट है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद अंग्रेजों द्वारा किस मुगल शासक को देश छोड़ने के लिए मजबूर किया गया था? तो बहादुर शाह जफर इसका करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद अंग्रेजों द्वारा किस मुगल शासक को देश छोड़ने के लिए मजबूर किया गया था? तो बहादुर शाह जफर इसका करेक्ट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नाइनटीन, निम्नलिखित में से कौन सा रोग इंसुलिन की कमी या इंसुलिन प्रतिरोध के कारण होता है? तो ये आपका मधुमेह इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मधुमेह को इंग्लिश में हम डायबिटीज कहते हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सा रोग इंसुलिन की कमी या इंसुलिन प्रतिरोध के कारण होता है? तो मधुमेह की बीमारी होती है और मधुमेह को हम क्या कहते हैं? डायबिटीज कहते हैं। The race of my life and autobiography किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये आपका मिल्खा सिंह का आत्म आत्मकथा है। आपका the race of my life हो जाएगा आपका मिल्खा सिंह, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, श्वेत प्रकाश को अपने घटक रंगों में विभाजित होने की घटना को हम क्या कहते हैं? उसको वर्ण विक्षेपण या फिर स्कैटरिंग कहते हैं। स्कैटरिंग या फिर वर्ण विक्षेपण कहेंगे। तो श्वेत प्रकाश का अपने घटक रंगों में विभाजन होना उसको हम स्कैटरिंग कहेंगे या फिर वर्ण विक्षेपण कहते हैं। नेक्स्ट है, किसी विशेष समय में जनता के बीच प्रचलन में रहने वाले धन के कुल स्टॉक को क्या कहा जाता है? या आपको मनी सप्लाई या फिर मुद्रा आपूर्ति कहा जाता है। तो किसी विशेष समय में जनता के बीच प्रचलन में रहने वाले धन के कुल स्टॉक को कहते हैं मनी सप्लाई या फिर मुद्रा आपूर्ति कहा जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्न में से कौन 2022 में भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी सेबी की पहली महिला अध्यक्ष बनी है? तो यह आपकी माधवी पुरी बुच इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो निम्नलिखित में से कौन 2022 में भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष बनी है? तो माधवी पुरी बुच इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा गर्म धारा यानी वार्म करंट है? तो गल्फ स्ट्रीम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इन निम्नलिखित में से कौन सा गर्म धारा है, वार्म करंट है, तो आपका गल्फ स्ट्रीम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन है हमारा कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा 2005 प्रत्येक ग्रामीण परिवार को प्रति वर्ष 100 दिनों की सुनिश्चित रोजगार प्रदान करने से संबंधित है। तो महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा 2005 प्रत्येक ग्रामीण परिवार को प्रति वर्ष 100 दिनों का सुनिश्चित रोजगार प्रदान करने से संबंधित है। तो ये हमारा आज का सेट कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगले सेट में, तब तक के लिए आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।